दस मई का दिन राजस्थान और राजस्थान के लोगों के लिए बहुत खास रहा, जब प्रधानमंत्री Narendra Modi ने नाथद्वारा में आयोजित कार्यक्रम में 1500 करोड़ रुपए के अलग अलग रेलवे प्रोजेक्ट का शिलान्यास किया। प्रधानमंत्री मोदी ने Nathdwara to Nathdwara town new railway line, Mavli Marwar gauge conversion और Udaipur Railway station के रीडेवलपमेंट की आधारशिला रखी। आपको इन सभी प्रोजेक्ट्स के बारे में डिटेल्स में बताएंगे, लेकिन इसके पहले आपके अपनी YouTube channel railway news network को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, राजस्थान में इस साल 2023 में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में केंद्र की मोदी सरकार राजस्थान में रेलवे से जुड़े कामों पर ज़्यादा फोकस कर रही है और जहां रेलवे लाइन नहीं है वहां रेलवे लाइन के साथ मीटर गेज लाइनों को ब्रॉड गेज लाइन में तब्दील किया जा रहा है। नाथद्वारा में आयोजित प्रोग्राम में प्रधानमंत्री ने रिमोट कंट्रोल से एक साथ तीनों कामों का शिलान्यास किया। इसमें अकेले उदयपुर स्टेशन पर तीन सौ चौवन करोड़ रुपए खर्च करके स्टेशन को एकदम भोपाल के रानी कमलापति स्टेशन की तरह विकसित किया जाएगा। टूरिज्म के नज़रिए से उदयपुर राजस्थान का एक महत्वपूर्ण शहर है और इस सिटी में लगभग 10 लाख से ज़्यादा सैलानी हर साल उदयपुर पहुंचते हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए उदयपुर स्टेशन का कायाकल्प किया जा रहा है। उदयपुर स्टेशन पर रीडेवलपमेंट के तहत air concourse, food court, cafeteria, shopping mall, waiting area और भूमिगत व्हीकल पार्किंग बनाई जाएंगे। इसी तरह नाथद्वारा से नाथद्वारा टाउन के बीच 9.6 kilometre single broad gauge railway line का एक सौ छियासठ करोड़ रुपए खर्च करके निर्माण कराया जाएगा। इसी रेलवे रूट में दो नए रेलवे स्टेशन बनाए जाना प्रस्तावित है। अब जान लीजिए राजस्थान को मिलने वाली सबसे बड़ी और ज़रूरी सौगात के बारे में। और दोस्तों, ये सौगात मिली है Nathdwara Mavli Marwar new broad gauge railway line को लेकर, क्योंकि अभी इन दोनों स्टेशनों के बीच मीटर गेज ट्रैक बिछा हुआ है, जिसे मिटाकर new broad gauge railway line बिछाई जाएगी। इस नाथद्वारा मारवाड़ रेलवे प्रोजेक्ट की टोटल लेंथ बयासी किलोमीटर होगी, जिसमें 11 न्यू रेलवे स्टेशन विकसित किए जाएंगे। दोस्तों, इसे बनाने के लिए रेलवे की तरफ से नौ सौ अड़सठ करोड़ रुपए का बजट भी अलॉट कर दिया गया है और दीपावली के बाद इन सभी तीनों परियोजनाओं पर काम शुरू कर दिया जाएगा। मावली मारवाड़ ट्रैक के कन्वर्जन होने से सबसे ज़्यादा फ़ायदा उदयपुर, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा और अजमेर ज़िले की जनता को मिलेगा। धन्यवाद।